नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। पहुंच गए हम निर्जला एकादशी। बाप रे, that's my favourite, you know. सबसे पहले ये बताइए आप लोग कैसे हैं? जय माता दी, गुड मॉर्निंग, ये सब लिखते रहिएगा, लेकिन आप सबसे पहले लिखिए कि राखी जी हम अपने परिवार के साथ बिल्कुल सही हैं, खुश हैं, मस्त हैं, बिंदास हैं। 30 मई को आप लोगों के साथ लाइव आकर मुझे बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सो मच इतनी सारी विशेज़ और दुआओं के लिए। सच में मैं ब्लेस्ड हूँ। मुझे नहीं पता मैं एक पुण्य आत्मा हूँ या नहीं हूँ, वो आप लोग बोलते हैं, आप लिखते हैं, लेकिन आप लोग एक पुण्य आत्मा बहुत हैं। और आप सबके साथ ना मेरा किसी जन्म का कोई रिश्ता तो ज़रूर है, जो भगवान ने ना अब सोचा कि इतना बड़ा परिवार तो मैं इसको दे नहीं सकता कि 5-6 लाख इसके परिवार के लोग हों, तो उन्होंने मुझे इस यूट्यूब की तरफ भेज दिया और यूट्यूब की तरफ भेजने की वजह से मुझे आपके साथ जोड़ दिया और जोड़ने के बाद भगवान ने मेरी और आपकी दोस्ती करवा दी, मेरी और आपकी दोस्ती करवा दी और एक परिवार बना दिया जहां मैं आपसे रोज़ मुलाकात करती हूँ, विभिन्न तरह की बातें करती हूँ। इतना तो दिमाग मुझ में भी नहीं है जितना आप लोग मुझे आइडियाज़ देते हैं, राखी जी इस विषय पर वीडियो बनाइए, उस विषय पर वीडियो बनाइए, और मैं बनाती चली जा रही हूँ और सक्सेस की तरफ हमारा परिवार बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन इस परिवार को ना हमें बहुत बढ़ाना है। आप अपने जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं उन पर प्लीज़ इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा परिवार बढ़ जाए। हमें जल्द से जल्द इस परिवार को बहुत बड़ा करना है, इज़ इट, ताकि हम बहुत सारी गुफ्तगू और बातें कर सकें। आज आपसे बात करूंगी निर्जला एकादशी की। निर्जला एकादशी जो 2 जून की है, निर्जला एकादशी जिसे भीम एकादशी भी कहा जाता है, भीम सेना एकादशी, क्योंकि भीम ने इस व्रत को रखा था। कहते हैं एकादशी महीने में 2 बार आती हैं, कृष्ण पक्ष की एकादशी, शुक्ल पक्ष की एकादशी। मैं दोनों व्रत रखती हूँ और आप में से बहुत सारे दर्शक मेरे साथ, मेरा परिवार जुड़ा है जो ये व्रत रखते हैं। अगर मैं इस व्रत के टाइम पर उन 5 दिन में होती हूँ तो मैं व्रत नहीं रखती, मैं छोड़ देती हूँ। लेकिन अगर मेरी तबीयत ठीक होती है तो मैं व्रत रखती हूँ। लेकिन अगर किसी भी कारणवश आप व्रत नहीं रख पाए उन 5 दिनों की वजह से, या आपकी तबीयत ठीक नहीं थी, या पीछे कोरोना बहुत ज़्यादा हो रहा था, तो आपको निर्जला एकादशी का एक व्रत रखने से 24 एकादशियों का फल मिलता है। लेकिन आज मैं आपसे 2 तरह की बातें करूंगी। पहली बार डबल डबल थिंग्स, ठीक है, डबल बातें। पहली बात मैं आपसे कर रही हूँ शास्त्रों की, दूसरी बात करूंगी मैं आपसे आपकी बड़ी बहन की तरह, आपकी माँ की तरह, आपकी दोस्त की तरह और एक डॉक्टर की तरह। तो पहले पहली बात और शास्त्रों की बात समझ लेते हैं। तो वीडियो को टिल एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि काम की बात मैं इस वीडियो में टिल एंड पर बताऊंगी। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आप अपना और मेरा दोनों का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ईश्वर की कृपा से, आपकी दुआओं से मैं, देव, सुरेश जी, मेरे घर में, मेरे ससुराल, मेरे मायके में सब ठीक है। माता रानी की कृपा है, उसी का दिया खा रहे हैं और उसी की सांसों को हम जी रहे हैं, मैं ऐसा मानती हूँ। निर्जला एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। निर्जला एकादशी 24 एकादशियाँ होती हैं, अगर आप उनमें से कोई भी एकादशी ना रख सके तो निर्जला एकादशी रखनी चाहिए। इस व्रत में पानी नहीं पीते बल्कि पानी बांटते हैं। लेकिन पानी नहीं पीने का मतलब है कि आपने दो जून को उठकर सुबह पानी पीना छोड़ दिया, ब्रश कर लिया बस, ठीक है। उसके बाद आप तीन जून को सुबह जल्दी ब्रह्म मुहूर्त में उठ के पंडित जी को भोजन कराकर उन्हें पानी पिलाकर फिर ही ये व्रत खोल सकते हैं। इतना कठिन ये व्रत होता है। ईश्वर की कृपा से अब तक तो मैं रखती आई हूँ ये व्रत और बड़ा सुकून मिलता है। इस व्रत को रखने से मुझे जो मानसिक शांति मिलती है ना, मुझे जो खुशी होती है कि मेरी एक आध एकादशी जो छूट गई वो भी चौबीस पूरी हो गई, वो मैं आपको शब्दों में नहीं बता सकती। और धीरे धीरे उम्र बढ़ती चली जाएगी तो पता नहीं हम रख पाएंगे नहीं रख पाएंगे। मेरा मानना है कि मन से अगर हम कोई चीज़ करें तो हम कर सकते हैं और अगर मन से हार जाएं तो हम नहीं कर सकते। तो क्या फ़र्क पड़ता है, पैंसठ साल के लोग भी निर्जला एकादशी रख सकते हैं। आपको ना जब मन करता है किसी चीज़ को करने के लिए और आप दिल से उसका संकल्प करते हैं तो ईश्वर भी आपकी मदद करते हैं। ना उस दिन आपको थायराइड प्रॉब्लम होगी, ना शुगर की होगी, ना बीपी की होगी, क्योंकि ईश्वर आपके साथ जुड़े हैं। दो जून को ये एकादशी है जिस दिन आपको इस व्रत को करना है और इस व्रत को करने से आपकी आत्मा तक शुद्ध हो जाती है। आपको मटका लेना है, एक पानी से भरकर एक पंखा लेना है, खरबूजा लेना है, थोड़ी ककड़ी लेनी है, थोड़ा तरबूज लेना है, थोड़ा चीनी लेना है, शरबत की एक बोतल लेनी है। इसे ज़रूरतमंद व्यक्ति को या मंदिर में दान करना है। प्रैक्टिकली बात है, मंदिर हैं बंद, ठीक है, जो अभी अक्टूबर तक बंद ही रहेंगे, ये मैं आपको रिटर्न में दे देती हूँ, ठीक है। लेकिन सितंबर अक्टूबर तक जब तक ये मंदिर बंद रहेंगे तब तक हम क्या करें? तो ऐसे में बहुत सारे ज़रूरतमंद व्यक्ति हैं। मैं तो आपको पहले से ये बात कहती आ रही हूँ, मंदिर तो वैसे ही भरे हुए हैं, पंडितों को किसी चीज़ की कमी नहीं है। दान करना है तो ज़रूरतमंद और गरीबों को करें। जैसे आप अपने घर की मेड को, ड्राइवर को, प्रेस वाले को, गार्ड को और घर के आसपास चला रहे रिक्शा वाले को या हज़ारों मजदूर जो आज भी बाहर लगे हुए हैं खाने की लाइन के लिए, उन सबको आप दान करें। लॉकडाउन में एकादशी ज़रूर मनाएं क्योंकि इस वक्त आपका दिया गया दान पुण्य और फल ज़्यादा लाभदायक है। लेकिन एक इस एकादशी पर जल बांटने की महिमा है, इस बार आप ये काम नहीं कर सकते। अगर आपने किया तो आपको हथकड़ियाँ भी लग सकती हैं क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग का हमें पालन करना है और हमें कहीं पर भी ऐसा कोई काम नहीं करना जिससे भीड़ इकट्ठी हो। तो आप पानी की कुछ बोतलें लेके रास्ते में जहाँ मजदूर खड़े हों उन्हें एक एक बोतल शीशा खोलकर पकड़ाते जाइए। गाड़ी नहीं है तो किसी एक व्यक्ति को पानी की बोतल दे दीजिए, it is more than enough. अब विदेश में बैठे हुए लोग तो इतना भी नहीं कर सकते। अगर आप विदेश में हैं और एकादशी का कुछ भी पालन करना चाहते हैं तो अपने पास से कुछ डॉलर पैसे लेकर अपने सर पे से एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर उसे एक डब्बे में रख दीजिए। जब भी आप हिंदुस्तान आए तो किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को वो पैसे दे दीजिएगा। इस एकादशी पर भोजन तो बिल्कुल ही नहीं करते हैं, इस एकादशी पर चावल भी नहीं खाते हैं। इसमें क्या किसी भी एकादशी में चावल नहीं खाते। जल जो है ग्रहण करना बिल्कुल गलत है, कहते हैं पापों का नाश होता है और ऐसा इंसान जो जल ग्रहण करता है, अन्न ग्रहण करता है, वो राक्षस बन जाता है। अगले दिन आपको पंडित जी को भोजन कराकर ही भोजन करना होता है, यानी कि आपको भोजन करना होगा तीन जून को। गौ का दान किया जाता है और जितना दान, भूमि का दान करें, सोने का दान करें, चांदी का दान करें, कपड़ों का दान करें, जितना आप दान करें उसका कई गुना होकर आपको रिटर्न मिलता है। उसे शब्दों में बयान करना मुश्किल है।
गुड़ का दान करना भी बहुत उत्तम होता है। कपड़ों का दान, जूते का दान, छतरी का दान करना इन दिनों में बहुत अच्छा होता है, खास इस एकादशी पर। भगवान से कहें कि हमें शक्ति दें, व्रत का संकल्प करें और भगवान से कल्पना करें कि भगवान आज हम आपका एकादशी का व्रत रख रहे हैं और आप हमारे इस व्रत को पूर्ण करना। ये हमारे धर्मशास्त्र कहते हैं, ठीक है। इस दिन रोमांटिक मूड में नहीं आना चाहिए। एकादशी का व्रत रखने से पहले चाहे थर्सडे हो और चाहे वेनसडे हो, वार से बड़ा त्योहार होता है, उस दिन आपको बाल धोकर ही करनी चाहिए पूजा। घर में सत्यनारायण भगवान की कथा करनी चाहिए, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए, विष्णु जी के सामने घी का दिया जलाना चाहिए, लक्ष्मी नारायण की पूजा करनी चाहिए, बेसन के लड्डुओं का भोग लगाना चाहिए। घर के अंदर आप सत्यनारायण भगवान की कथा भी करें तो बहुत उत्तम होता है, ठीक है। जितना दान पुण्य आपसे हो सकता है उतना ज़रूर कीजिए, नहीं भी हो सकता तो किसी को एक गिलास पानी ही पिला दीजिए, it is more than enough. ये हमारे शास्त्र कहते हैं। आप डॉक्टर वाई राखी क्या कहती है? प्लीज़ इस बार एकादशी पे व्रत ना रखें आप। जी हाँ, यही गुहार बार बार सारे डॉक्टर कर रहे हैं। पूरी देश और दुनिया में कोरोना फैला हुआ है। अगर आप व्रत रखते हैं तो आपका शरीर कमज़ोर हो जाता है और जब आपका शरीर कमज़ोर हो जाता है तो इस बीमारी को पकड़ने की क्षमता उसमें और तेज हो जाती है। अगर बात सिर्फ आपकी होती तो मैं आपसे कहती कि आप व्रत रख लीजिए, लेकिन बात आपके साथ आपके परिवार और समाज की भी है। अगर आपको आपकी सोसाइटी में एक बार कोरोना हो जाता है तो तेरह दिन के लिए पूरी सोसाइटी ब्लॉक हो जाती है। आप अपने साथ साथ दूसरों को इस गलती की सज़ा ना दें। जैसा धर्म हो, जैसा देश हो, जैसा राज हो, वैसे ही कपड़े पहनने पड़ते हैं और वैसा ही चलना पड़ता है। अभी जो माहौल है वो माहौल ये कहता है कि एकादशी पर जमकर दान करें आप, एकादशी पर जमकर एक दूसरे की मदद करें आप, लेकिन गलती से भी व्रत रखकर भूखे रहकर अपने शरीर को कमज़ोर ना करें आप। मेरी आपसे ये गुजारिश है कि इस बार ये व्रत छोड़ दीजिए, मानसिक पूजा कीजिए आप, गरीबों को पानी पिलाइए आप, लेकिन लॉकडाउन का पालन करते हुए। पेड़ पौधों को पानी दीजिए आप, पेड़ पौधे लगाइए आप, सत्यनारायण भगवान की पूजा कीजिए आप, सुंदरकांड का पाठ कीजिए आप, मटका या बाल्टी भरकर पानी किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को एक ऐसा पात्र दिलवाइए जिसमें वो अपने घर में पानी भरकर रख सके और उसके लिए वो आपको दुआएं दे। आप अपने घर के आसपास कपड़े दान कीजिए, अपने पुराने कर दीजिए, नए कर दीजिए, गऊ का दान कीजिए, गौशाला जाइए, गायों की मदद कीजिए, गायों को नहलाइए, उनको पानी पिलाइए, उनके लिए पानी पीने के लिए टब देकर आइए, दान के लिए कुछ पैसा देकर आइए। किसी को कॉपी किताब दिला दीजिए, नया सेशन शुरू हुआ है, किसी की स्कूल की फीस दे दीजिए, परिवार के साथ बैठकर समय बिताइए, अपने घर के मुख्य दरवाजे पर स्वास्तिक बनाइए। लेकिन प्लीज़ डॉक्टर वाई राखी कहती है कि इस बार निर्जला एकादशी का व्रत आप ना रखें, क्योंकि गलती से भी अगर आप बीमार हो गए, मेरे परिवार के किसी एक भी सदस्य को अगर कोरोना हो गया या आप उस कष्ट या तकलीफ के अंदर घिर गए और वो भी सिर्फ ये व्रत रखकर, और इसके बाद धर्म खराब होगा। लोग कहेंगे कि बड़ा एकादशी का व्रत रख रहा था या रख रही थी, भगवान ने क्यों नहीं बचाया? लेकिन भगवान भी प्रैक्टिकल हैं और अगर आपने ये रामायण में या जिसे कहते हैं महाभारत में नहीं देखा तो फिर कुछ भी नहीं सीखा। राम भी अपनी मर्यादाओं को छोड़कर कभी बाहर नहीं गए। राम ने भी सभी घर के रूल्स को फॉलो किया। मनुष्य बनकर उनको जैसे राजपाट संभालना था, जो पूजा करनी थी, जैसे जाना था, कहाँ आज्ञा चाहिए थी, कहाँ नहीं आज्ञा चाहिए थी, उन्होंने हर चीज़ का पालन किया। वैसे हमें भी करना होगा। बाकी सारी मर्जी मैं आप पर छोड़ती हूँ, लेकिन सबसे पहले इंसानियत के नाते, क्योंकि मैं कोई भी ऐसा ज्योतिषीय चैनल नहीं चला रही हूँ जहाँ पर धर्म इतना बड़ा हो जाए कि इंसान की कोई अहमियत ही ना रहे। आप इस बार दान पुण्य पर और मानसिक पूजा पर, घर में बैठ के ईश्वर का नाम लेने पे, ओम नमो भगवते वासुदेवा का जाप करने पर, हवन करने में ज़्यादा जोर दीजिए। प्लीज़ भूखे मत रहिए, क्योंकि आपकी सेहत की मुझे बहुत ज़्यादा चिंता है। अपना और अपनों का ध्यान रखिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको निर्जला एकादशी की मेरी ये वीडियो पसंद ज़रूर आई होगी। कमेंट में बताइएगा, आप कमेंट करते हैं बहुत अच्छा लगता है। आपके सब कमेंट्स को मैं पढ़ती हूँ और मैं कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को व्हाट्सएप पे और कमेंट्स में जवाब दे सकूँ। उनके वीडियोज़ बनाकर ही मैं आपको जवाब देती हूँ। प्लीज़ खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए। फिलहाल दीजिए इजाज़त। नमस्कार।